अनिरुद्ध ने किया जाने से पहले झनक को किस, पहली बार बड़ी नजदीकियाँ, Chhoton हुए खुश। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि Chhoton गए हैं अनिरुद्ध के साथ जब वो दोनों झनक को स्टेशन छोड़ने गए हैं। जी हाँ, झनक वापस जा रही है श्रीनगर उसकी एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए और इसी के साथ साथ हर कोई घर में नाराज़ है। नाराज़ यानी छोटी बड़ी माँ, Chhoton और इसी के साथ साथ अनिरुद्ध काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है। अप्पू दीदी भी काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है कि झनक से ये लोग मिल नहीं पाएंगे। तो दोस्तों, अनिरुद्ध के दिल में तो इतना सारा प्यार है झनक के लिए, लेकिन वो कह नहीं पा रहे हैं। उधर Chhoton भी जानते हैं कि अनिरुद्ध झनक के लिए क्या महसूस करते हैं और Chhoton ने तो कहा भी है कि ये मौका तुम्हें बार-बार नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों, अनिरुद्ध ने तब भी अपने अपने मन को काबू में रखकर झनक के बारे में कुछ नहीं कहा है। लेकिन अब अनिरुद्ध से ये बात सोचकर ही नहीं रहा जा रहा है कि वो झनक से कभी मिल नहीं पाएंगे, इसीलिए वो वापस जाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वापस ट्रेन में जाकर झनक को अपने दिल की बात कह देने वाले हैं अनिरुद्ध। अब आगे क्या होगा ये हम आपको बताएंगे, बस आपको करना ये है कि हमारे साथ ऐसे ही बने रहना है। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को भी लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए। तो दोस्तों, अब अनिरुद्ध वापस जा रहे हैं ट्रेन में झनक से फिर से एक बार मिलने, क्योंकि ये बात उनसे सही ही नहीं जा रही या फिर मानो कि ये वो इमेजिन ही नहीं कर सकते कि झनक उनके ज़िंदगी का हिस्सा नहीं है। इसीलिए वो फिर से ट्रेन में जाते हैं और बता देते हैं कि वो झनक से कितना प्यार करते हैं। और झनक तो वैसे भी ये बात को लेकर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है कि वो उसके सर जी से नहीं मिल पाएगी, जिनके लिए उसके मन में इतनी सारी इज्जत और इतना सारा प्यार है। तो दोस्तों, अब जब अनिरुद्ध ने बता दी है अपनी मन की बात, तो झनक ने भी इस बात को कहीं ना कहीं एक्सेप्ट कर लिया है और दोनों आ गए हैं करीब। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी रोमांटिक माहौल हो गया है, दोनों करीब आ रहे हैं और पहली बार ऐसा हुआ है कि दोनों एक दूसरे के इतने करीब आए हुए हैं। लेकिन इतना ही नहीं, अब अनिरुद्ध ने झनक को किस भी किया है। जी हाँ, अनिरुद्ध और झनक ने किस किया है एक दूसरे को और उसी वक्त आ जाते हैं Chhoton. जी हाँ, क्योंकि Chhoton को ये भी फिक्र है कि अनिरुद्ध कहीं खो ना जाए और ट्रेन छूट ना जाए, क्योंकि अनिरुद्ध को वापस घर भी जाना है। इसीलिए Chhoton आ जाते हैं ट्रेन के पास और वो उन्हें दिख जाते हैं दोनों किस करते हुए। Chhoton तो काफ़ी ज़्यादा खुश है क्योंकि वो तो हमेशा से ही चाहते थे कि झनक और अनिरुद्ध ही साथ में रहे, तो इसीलिए वो खुश भी है। लेकिन वो अब अनिरुद्ध को ये भी कहते हैं कि चलिए अब काफ़ी हो गया, हमें घर जाना चाहिए, क्योंकि घर में भी क-, काफ़ी ऐसे मसले हैं जिन्हें सॉल्व करना पड़ेगा। तो दोस्तों, अब आगे आगे और क्या होगा ये हम आपको बताएंगे। बस आपको करना ये है कि हमारे साथ ऐसे ही बने रहना है हमारे इस ही यूट्यूब चैनल पर। हर एक एक्सक्लूसिव अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेंगी। बस आपको सब्सक्राइब करना है, अ, वीडियो को भी शेयर करना है और लाइक करना है।